दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे Soldier फिल्म के बजट और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में और साथ ही जानेंगे इस फिल्म से जुड़े Unknown Facts के बारे में भी। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। Soldier साल 1998 में आई एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी। इस फिल्म में Bobby Deol, Preity Zinta, राखी गुलजार, फरीदा जलाल, जोनी लीवर, सुरेश ओबराय, दलीप ताहल, शरत सक्सेना, आशीष विद्यार्थी, सलीम गौस, शीतल सोरोना, जीतो वर्मा, कुलभूषण खरबांदा, पंकज धीर, अमृत पटेल, प्राणो बाजपेयी, नरेंद्र बेदी और विवेक वासवानी नजर आए थे। इस फिल्म को Abbas Mastan ने डायरेक्ट किया था और इसे प्रोड्यूस किया था Ramesh Taurani और कुमार तौरानी ने, जबकि फिल्म के राइटर थे श्याम गोयल और फिल्म के डायलॉग लिखे थे जावेद सिद्दीकी ने। इस फिल्म को 220 स्क्रीन के साथ 20 नवंबर 1998 में रिलीज किया गया था। अगर बात करें बजट की तो इस फिल्म का बजट 8 करोड़ 25 लाख था और इस फिल्म ने इंडिया में 21 करोड़ 37 लाख का कलेक्शन किया था। इस फिल्म ने अपने पहले दिन में 1 करोड़ का कलेक्शन किया था, जबकि अपने पहले हफ्ते में 5 करोड़ 49 लाख का कलेक्शन किया था। अगर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म ने 38 करोड़ 89 लाख का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया था और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट साबित हुई थी। अगर बात करें इस फिल्म की IMDb rating की तो इस फिल्म को 6.3 रेटिंग मिले हैं और ये फिल्म 1998 की दूसरी हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म रही थी। अगर बात करें अवार्ड्स की तो इस फिल्म के लिए Preity Zinta को बेस्ट डेब्यू एक्ट्रेस का Filmfare award, Zee Cine award, Bollywood movie award और स्क्रीन अवार्ड, जबकि अकबर बख्शी और तीनों वर्मा को बेस्ट एक्शन का फिल्म फेयर अवार्ड और अनूप देव को बेस्ट साउंड मिक्सिंग का जी साइन अवार्ड मिला था। अगर बात करें म्यूजिक की तो इस फिल्म को म्यूजिक अनु मालिक ने दिए थे और उसके लिरिक्स समीर ने लिखे थे। इस फिल्म में टोटल 8 गाने थे और फिल्म के गाने सुपर हिट रहे थे। तो चलिए फिल्म से जुड़े कुछ फैक्ट्स के बारे में जानते हैं। नंबर 1, ये फिल्म Bobby Deol और Preity Zinta के साथ में पहली फिल्म थी। इसके बाद दोनों झूम बराबर झूम फिल्म में नजर आए थे। नंबर 2, इस फिल्म को इंडिया और ऑस्ट्रेलिया में शूट किया गया था। नंबर 3, अमरीश पुरी और गुलशन ग्रोवर को इस फिल्म के लिए साइन किया गया था, लेकिन बाद में ड्रॉप कर दिया गया था। नंबर 4, इस फिल्म को कनाडा के थिएटर में भी रिलीज किया गया था। तो दोस्तों, आपको ये फिल्म कैसी लगी थी? आप इस फिल्म को 5 में से कितनी रेटिंग देना चाहोगे, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।